अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to back my YouTube channel. मैं गुलाम रसूल आज फिर आया हूँ एक नए वीडियो के साथ, जिसमें मैं आपको बताऊंगा अरबिक स्टाइल में chicken saniya हम लोग किस तरीके से बनाते हैं। बेक chicken with vegetable इसे हम लोग किस तरीके किस तरीके से बनाते हैं, इसमें हम लोग क्या-क्या इस्तेमाल करते हैं, मैं आपको पूरा दिखाने वाला हूँ। तो वीडियो के अंत तक जरूर बने रहें। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और कमेंट्स भी जरूर करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं ये वीडियो। चिकन बनाने के लिए सबसे पहले हमने यहाँ पर 1 kg chicken ले लिया है। इसे विथ स्किन हमें रखना है, इसे कट कर लेना है वन बाई एट पीसेस में। आप चाहे तो वन बाई फोर पीस में भी कट कर सकते हैं। अब इसे हम पहले मैरिनेट करेंगे। उसके लिए हमने यहाँ पर salt ऐड कर लिया है टेस्ट के अनुसार। साथ में ऐड किया है 1 teaspoon ginger garlic का पाउडर। आप चाहे तो ginger garlic paste भी यूज़ कर सकते हैं। साथ ही साथ ऐड करेंगे 1 teaspoon paprika powder, 1 teaspoon turmeric powder. इसी के साथ हम ऐड कर लेते हैं one and half teaspoon Arabic masala powder. इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। साथ में ऐड कर लेते हैं 2 tablespoon lemon का जूस। उसी के साथ ऐड करेंगे 2 tablespoon olive oil. अब इन सबको पहले अच्छे से मिला लेते हैं। मिला लेने के बाद इसे हमें कम से कम आधे घंटे के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ देना है, ताकि जो मैरिनेशन है वो अच्छे से चिकन में मिल सके। अब हम लोग इसका सॉस बना लेते हैं। सॉस बनाने के लिए एक बॉल हमने यहाँ पर लिया है, उसमें ऐड कर लेना है 150 ग्राम्स half cup जो है हमारा टमाटर paste, इसका वेट है 150 ग्राम्स। अब इसमें ऐड करेंगे 2 tablespoon lemon का जूस। साथ में ऐड कर लेते हैं salt टेस्ट के अनुसार, 1 teaspoon turmeric powder, 1 teaspoon paprika. साथ में ऐड कर लेंगे one and half teaspoon Arabic masala powder. उसी के साथ ऐड करेंगे यहाँ पर ही 1 teaspoon black pepper powder and 1 teaspoon oregano dry. अब इसमें ऐड कर लेते हैं 300 नॉर्मल वाटर। आप चाहे तो वार्म वाटर भी यूज़ कर सकते हैं। अब इसे अच्छे से मिला लेते हैं। मिला लेने के बाद ये सॉस जो हमारा रेडी हो गया है। अब इसे साइड करके रख देते हैं। अब जो हम बेक करेंगे, बेक करने के लिए एक बेक ट्रे ले लेते हैं। उसमें कुछ वेजिटेबल हमें ऐड कर लेना है नीचे, जिसमें हमने यहाँ पर 1 पीस ओनियन रिंग कटा हुआ हमारा ओनियन है, उसको हम पहले अच्छे से अरेंज कर लेते हैं। साथ में हमने यहाँ पर लिया है 1 पीस टमाटो, इसको भी अरेंज कर लेते हैं नीचे। थोड़ा सा हम वेजिटेबल रख लेते हैं, बाद में अरेंज करेंगे, आपको दिखाएंगे। साथ में हमने यहाँ पर हाफ कैरेट ले लिया है, उसे भी अरेंज कर लेते हैं। उसी के साथ हमें यहाँ पर पोटैटो चाहिए, आपको जो वेजिटेबल चाहिए आप यहाँ पर अरेंज कर सकते हैं। साथ में मैंने कैप्सिकम लिया है, उसे भी यहाँ पर अरेंज कर लेते हैं। उसके साथ अब हमको 1 पीस गार्लिक चाहिए होगा। हमने 1 पीस गार्लिक लिया है, इसे अच्छे से क्लीन कर लिया। क्लीन करने के बाद यहाँ पर ऐड कर लिया। अरबिक लोगों को गार्लिक बहुत ज़्यादा पसंद आता है। अब ये सब करने के बाद जो मैरिनेट किया हुआ हमारा चिकन था, उसे इसके ऊपर से अच्छे से अरेंज कर लेंगे। अरेंज करने के बाद जो वेजिटेबल हमारा बचा हुआ है, जैसे पोटैटो, कैप्सिकम, टमाटो, ओनियन, जो भी बचा हुआ है, कैरेट, सब हम इसके ऊपर से ऐड कर देंगे। अगर आप ऊपर से नहीं ऐड कीजिएगा तो आपको यहाँ पर बटर पेपर का इस्तेमाल करना पड़ेगा। तो हमने यहाँ पर वेजिटेबल ऐड कर लिया, साथ में हमने यहाँ पर कुछ lemon ऐड किए हैं और 3 से 4 पीस हम ग्रीन चिल्ली ऐड कर रहे हैं। जितना आपको चाहिए टेस्ट के अनुसार आप ऐड कर सकते हैं। अब जो सॉस हमने बना के रखा था उस सॉस को इसके ऊपर से अच्छे से ऐड कर देंगे।
ऐड करने के बाद अब इसे हमें कवर कर देना है। कवर करने के बाद देखिए हमने एल्युमिनियम से कवर किया है, मगर यहाँ बटर पेपर का यूज़ नहीं किया क्योंकि हम इसके ऊपर वेजिटेबल ऐड किए हैं इसलिए। अब इसे हमें बेक कर लेना है 200 डिग्री सेंटीग्रेड पर कम से कम एक घंटे के लिए। देखिए एक घंटा हमने यहाँ पर बेक कर लिया है। अब दिखाता हूँ चिकन कैसा हुआ है। देखिए चिकन अच्छा ये गल चुका है। अब यहाँ थोड़ा जो साइड में गंदगी है उसे भी साफ़ कर लेंगे। बाद में जो थोड़ा हमारी स्पाइसेस है वो चिकन के ऊपर ऐड कर लेंगे ताकि जब हम दोबारा ग्रिल करेंगे तो इसका कलर जो है अच्छा आएगा। अब देखिए मैं यहाँ पर सब कुछ कर लिया हूँ, फिर से इसे 10 मिनट के लिए हम बेक कर लेते हैं ताकि ऊपर का जो कलर है वो थोड़ा सा अच्छा आ जाए। ये देखिए 10 मिनट बेक हो जाने के बाद कितना अच्छा ये कलर आया है और ये रेडी हो गया है हमारा बेक chicken with vegetable. आप इसे ब्रेड के साथ या फिर राइस के साथ भी सर्व कर सकते हैं, जिस तरीके से आप चाहें इसे सर्व कर सकते हैं। ये अरबी लोग को बहुत ज़्यादा पसंद आता है खाने में। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।